नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स आ रहे हैं जहां पर shipping crisis के बारे में बताया जा रहा है और ये जो shipping crisis है it is basically related to container shortage. तो ये जो container shortage है वो क्यों हुआ है, भारत के ऊपर इसका क्या इंपैक्ट आ रहा है, ओवरऑल इंटरनेशनल ट्रेड में अगर हम देखेंगे तो इसका क्या इंपैक्ट है। और यहां पर मैं आपको बता दूं जो, जो हमारे यहां पर इंडस्ट्री है, जो एक्सपोर्टर्स हैं, वो कई सारे रिक्वेस्ट कर रहे हैं सरकार से कि आपको ये ये कदम लेने चाहिए ताकि भारत के ऊपर जो इसका असर है वो उतना ज्यादा ना आ सके। तो ये सारी चीजों को ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से समझने की कोशिश करेंगे कि ये एग्जैक्टली है क्या प्रॉब्लम और भारत इसको लेकर क्या कर रहा है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं आप उसको अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस करें। देखिए, सरकार के साथ कई सारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो बातचीत कर रहे हैं लगातार। वो इसलिए बातचीत कर रहे हैं ताकि जो इंटरनेशनल Container Shortage हुआ है, अब आपको पता होगा कंटेनर क्या होता है। कंटेनर एक प्रकार का यूनिवर्सल आप कह सकते हो कि बॉडी होती है जिसके अंदर जो भी गुड्स है उसको एक्सपोर्ट किया जाता है। जैसे शिपिंग वगैरह पर, नाव वगैरह पर आपने देखा होगा जो एक प्रॉपर कंटेनर होता है, एक पर्टिकुलर साइज होता है, वो कंटेनर कई बार डायरेक्ट शिप पर चला जाता है, फिर वही ट्रक पर भी आप लोड कर सकते हो, वो चला जाएगा। तो एक बहुत ही ऐसा चीज बनाया गया और let me tell you, इसकी वजह से जो ओवरऑल वर्ल्ड में जो चेंजेस आए हैं एक्सपोर्ट में, इंपोर्ट में, वो बहुत बड़ा बूस्ट हुआ है because of this particular container, क्योंकि इसी के अंदर जितने भी गुड्स हैं, चाहे कार हो कुछ भी हो, वो इसी के अंदर डाल दिया जाता है और फिर ये आपका शिप होता रहता है ऑल ओवर the world. तो ये जो कंटेनर है इसकी शॉर्टेज हो गई है, सोच के देखिए। तो इसको लेकर जो एक्सपोर्टर्स हैं भारत के अंदर वो बातचीत कर रहे हैं, सरकार से मदद मांग रहे हैं, क्योंकि Container Shortage की वजह से अगर आप देखोगे जो फ्राइट चार्जेस हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस होता है, उसमें करीब करीब 300% का इजाफा है, जंप आया है। So you can just imagine कि अगर ट्रांसपोर्टेशन में इतना चार्जेस आएगा, शिपिंग में इतना चार्जेस बढ़ेगा, तो ओवरऑल जो गुड्स का प्राइस है वो भी बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो यहां पर सबसे पहले अब समझने की आवश्यकता है कि ये इंटरनेशनल Container Shortage क्यों हुआ, क्या प्रॉब्लम हुआ। देखिए, एक तो ये कोविड नाइनटीन पैंडेमिक से सबसे बड़ा कारण है। कोविड नाइनटीन पैंडेमिक में अगर आप देखोगे तो अभी भी बहुत सारे ऐसे देश हैं जो उभर नहीं पाए हैं, यहां पर जो उनका ट्रेड है वो बढ़ नहीं रहा है, लेकिन कुछ जगह ट्रेड बहुत तेजी से बढ़ रहा है। इसकी वजह से क्या हुआ है कि बहुत सारे जो खाली containers हैं, एम्प्टी containers हैं, वो कई देशों में सिंपली ऐसे पड़े हुए हैं, वो ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है। कई सारे जो इनलैंड एरियाज हैं, किसी देश के अंदर जो इनलैंड एकदम बीच में एरिया है, वहां पर वो बहुत सारा कंटेनर पड़ा हुआ है, वो ट्रांसफर नहीं हो पा रहा है क्योंकि ट्रेड वगैरह स्टार्ट नहीं हुई है कुछ जगह पर। इसकी वजह से क्योंकि कंटेनर अगर नहीं सप्लाई होगा तो जाहिर सी बात है कि आप वहां से कैसे ट्रेड कर पाओगे। तो ये एक बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है। दूसरा यहां पर यह बोला जा रहा है कि कुछ जगहों पर जहां पर ट्रेड बहुत बढ़ गया है, उनके पोर्ट्स के ऊपर जो बंदरगाह होते हैं जहां पर शिपिंग की जाती है, जहां से, वो बेसिकली बहुत ज्यादा कंजेस्टेड हो गया है। अब वहां पर कंजेशन होगा, इसका मतलब क्या हुआ, जो टर्न अराउंड टाइम है, टर्न अराउंड का मतलब है कि कोई भी गुड्स आया ट्रक के माध्यम से पोर्ट पर आया, फिर पोर्ट से वहां पर नाव में भरना होता है ट्रक से इधर, और फिर वो आपका शिपिंग किया जाता है। तो ये जो पूरा टाइम है इसको टर्न अराउंड टाइम कहते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा डिले होने लगा है क्योंकि पोर्ट्स में, कई सारे पोर्ट्स में यहाँ पर भीड़ सी हो गई है एक प्रकार से। तो जाहिर सी बात है वहां पर अगर टाइम लगेगा मतलब कंटेनर की सप्लाई तेजी से नहीं हो पाएगी, मतलब कंटेनर एक जगह से दूसरी जगह, फिर दूसरी जगह से तीसरी जगह, वो नहीं जा पाएगा। और साथ ही साथ जैसे जैसे इकोनॉमिक रिकवरी हो रही है, ट्रेड को बढ़ावा मिल रहा है, तो अभी अचानक से ट्रेड बढ़ गया है, लेकिन ट्रेड तो बढ़ा है लेकिन साथ ही साथ जो कंटेनर चाहिए उसको एक्सपोर्ट करने के लिए वो नहीं बढ़ पा रहा है। इसके अलावा यहां पर मैं आपको एक और चीज बताता हूं जो कि स्टार्टिंग में मैंने आपसे बोला था रिगार्डिंग फ्रेट रेट, जो फ्रेट चार्जेस होते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस होते हैं, इस Container Shortage की वजह से आपको देखने को मिलेगा। और कई सारे जो इंपॉर्टेंट रूट्स हैं पूरे विश्व में, चाहे आप अटलांटिक ओशन में देखिए, इंडियन ओशन में, पैसिफिक ओशन हो गया, स्पेशली साउथ चाइना सी हो गया, यहाँ पर तो पूरे विश्व का 1/3 जो ट्रेड है वो आपका इधर से ही गुजरता है, जो साउथ चाइना सी जिसको बोलते हैं, जिसको लेकर हमेशा विवाद होता रहता है। तो ये पूरा अगर आप देखोगे जो इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स हैं वहां पर तो 500% का इजाफा आया है। मतलब पिछले सितंबर में 2020 में जो चार्जेस थे उसका 6 गुना ज्यादा यहां पर आपको चार्जेस देखने को मिलेगा। तो you can imagine कि इतने तेजी से अगर बढ़ रहा है ट्रांसपोर्टेशन चार्ज तो गुड्स के प्राइसेस भी बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन ये आता है कि चलो इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से हमने देखा इंडियन एक्सपोर्टर्स के ऊपर स्पेसिफिकली इसका क्या इंपैक्ट है। तो देखिए मैं आपको बताऊं, ये जो डिले हो रहा है शिपमेंट में, मैंने आपको बताया ना कि जो शिपमेंट है टर्न अराउंड टाइम है उसमें डिले हो रहा है, कंटेनर नहीं मिल पा रहा है, बहुत डिले से कंटेनर मिल रहा है। इसकी वजह से क्या होगा कि भारत के जो एक्सपोर्टर हैं, हम जो भी माल एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसकी वजह से हमारे एक्सपोर्टर के पास जो जल्दी पेमेंट आ जाते थे पहले, अब वो डिले से आ रहे हैं। जैसे कि यहां पर बताया जा रहा है कि पहले 45 डेज के अंदर जो शिपमेंट हो जाता था, विद इन 45 डेज कहीं पर भी अगर गुड्स को भेजना है तो वो चला जाता था। आज के डेट में वो डबल टाइम ले रहा है, 75 से 90 डेज लग रहे हैं, जिसकी वजह से पेमेंट भी डिले आएगा, तो 2-3 महीने का और डिले हो जा रहा है पेमेंट को। तो जाहिर सी बात है भारत के अंदर जो एक्सपोर्टर्स हैं, स्पेशली जो स्मॉल एक्सपोर्टर्स हैं, उनके बिजनेस के ऊपर इंपैक्ट आएगा ना, क्योंकि लिक्विडिटी क्रंच हो जाएगी, उनके पास पैसे डिले आ रहे हैं, तो इसकी वजह से ओवरऑल जो जीडीपी ग्रोथ है हमारा उसके ऊपर इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। एडिशनली अगर आप देखिए तो जो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है इस समय भारत के अंदर भी जो पोर्ट्स वगैरह है वहां पर टर्न अराउंड टाइम बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, उसको हमें और टेक्नोलॉजी के माध्यम से टर्न अराउंड टाइम को जल्दी करना चाहिए। वो सरकार कुछ स्कीम्स वगैरह ला रही है, कोशिश कर रही है, लेकिन अभी भी वो नहीं हो पाया है। तो Container Shortage के साथ साथ जो भारत के अंदर स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है टर्न अराउंड टाइम का, वो भी एक थोड़ी सी मुसीबत है। तो प्रॉब्लम तो हमने समझ लिया, अब क्वेश्चन आता है कि सरकार इसको लेकर कैसे इस प्रॉब्लम को एड्रेस कर सकती है। तो देखिए बहुत सारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो लगातार सरकार से बातचीत करना चाहते हैं, उनको बोलना चाहते हैं, सुझाव देना चाहते हैं कि इसको हम कैसे टैकल कर सकते हैं। एक तो यहां पर यह बताया जा रहा है एक्सपर्ट्स के द्वारा कि कुछ ऐसे देश हैं जो विकसित देश हैं जिनके पास पैसा है, उन देशों में जो एक्सपोर्टर्स हैं उनके पास पैसा है, तो वो लोग क्या कर रहे हैं कि एक्स्ट्रा रुपए देने के लिए तैयार हैं एम्प्टी containers के लिए। आ रहा है समझ में? मतलब सपोज भारत के अंदर कोई एम्प्टी कंटेनर पड़ा है, ठीक है, यूरोप के किसी देश से, सपोज स्विट्जरलैंड से या कहीं से भी, अगर फ्रांस से सपोज कोई बोल दिया कि हम इस फ्री जो, जो खाली कंटेनर है उसके लिए हम एक्स्ट्रा यहाँ पर 20%, 50% एक्स्ट्रा चार्ज दे देंगे, तो फ्री कंटेनर हमारे पास भेज दो। तो जाहिर सी बात है कि भारत में जो यूज हो सकता था वो आपका चला जाता है फ्रांस में या फिर कहीं पर भी, जो लोग एक्स्ट्रा देने के लिए तैयार हैं। इसकी वजह से भारत में और ज्यादा दिक्कत आ गया है। और इसी के कारण जो एक्सपोर्टर्स हैं उन्होंने सरकार से कहा है कि ये जो एम्प्टी containers जा रहे हैं भा-, भारत के बाहर जो जा रहे हैं एम्प्टी containers, उसके ऊपर आप थोड़ा प्रतिबंध लगाइए। जैसे कि मैं आपको बताऊं, कोलकाता पोर्ट ने यहां पर प्रतिबंध लगा दिया है। कोलकाता पोर्ट ने कहा है कि एक शिप पर, मतलब जो एक शिप जाता है, एक वेसल होता है, ठीक है, उसमें बहुत सारे, बहुत सारे आपके जो containers हैं वो आ सकते हैं हजारों की संख्या में। तो उसमें बोला गया है यहां पर कोलकाता पोर्ट पर कि 100 से ज्यादा खाली containers, एम्प्टी containers की मैं बात कर रहा हूं, वो एक शिप से, अ, 100 से ज्यादा containers नहीं जा सकता। तो यहां पर एक्सपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि ये जो रूल है वो सिर्फ कोलकाता पोर्ट पे नहीं, पूरे देश भर के अंदर जो भी मेजर पोर्ट्स हैं वहां पर आप इसको लागू कर दीजिए अगले 3 महीने के लिए, ताकि जो खाली containers भारत के बाहर जा रहा है लगातार वो रुक सके। दूसरा यहां पर यह बोला गया है कि सरकार जो है वो 20,000 containers जो सिंपली पड़े हुए हैं, जैसे आपने देखा होगा कोई गलत काम कर रहा है तो containers को सीज कर लिया जाता है गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा, तो वो जो सीज वाले कंटेनर हैं जो एम्प्टी हैं, खाली हैं, उसको आप रिलीज कर दो एक बार के लिए, और करीब 20,000 इसकी संख्या बताई जा रही है, तो वो रिलीज होगा, उसकी वजह से कुछ हद तक मदद मिल सकती है। साथ ही साथ यहां पर जो federation of Indian export organisation है उनका कहना है कि सरकार को जो फ्रेट सपोर्ट स्कीम है, जो ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर कुछ सब्सिडी वगैरह सरकार दे देती है, वो कुछ चीजों के ऊपर देती है। ये स्कीम अभी के लिए जितने भी एक्सपोर्ट्स हैं देश के अंदर, जो भी एक्सपोर्ट किया जाता है वो हम इस फिस्कल ईयर के लिए लागू कर सकते हैं ताकि सभी को मदद मिल सके। और आखिरी में एक और चीज मैं आपको बताता हूं, एक्सपोर्टर्स का यह कहना है कि यहां पर अभी आजकल क्या होने लगा है ना, देखो पहले क्या होता था कि अगर आप कोई कंटेनर है, कोई कंटेनर भेजना चाहते हो अपने देश से किसी दूसरे देश में, तो जब आप किसी पोर्ट पर जाते थे तो first come first serve basis पर होता था। अगर एक दिन का डिले है तो आपका कंटेनर एक दिन के बाद जाएगा, 5 दिन का डिले है तो 5 दिन बाद जाएगा, first come first serve basis. आजकल क्या होने लगा है ना कि जो पर्सन ज्यादा पेमेंट करने के लिए तैयार है उसको प्रायोरिटी दी जा रही है, तो ये गलत है। एक्सपोर्टर्स का कहना है कि देखिए अगर इसी तरह से चलता रहा तो दाम तो लगातार बढ़ते जाएंगे, लोगों में कंपटीशन आएगा कि मैं ज्यादा पेमेंट करने के लिए तैयार हूं, हमारे containers को पहले भेजा जाए। तो ये वाला जो चीज है ना, आप इसको प्लीज रोकिए ताकि जो पहले सिस्टम था first come first serve basis का वो आ सके। और आखिरी में यहां पर मीडियम टर्म के पर्सपेक्टिव से हम देखें तो एक्सपोर्टर्स का यही कहना है कि हमारे देश के अंदर भी जो containers की मैन्युफैक्चरिंग है उसको बड़े मात्रा में करनी चाहिए, क्योंकि अभी अगर आप देखो, मैंने कुछ सम-, कुछ महीने पहले ही एक वीडियो बनाया था जहां पर सरकार ने बोला कि गुजरात का जो भावनगर है वहां पर हम यहां पर containers की मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर रहे हैं। ये आप देख सकते हो यहां पर ये गल्फ ऑफ खंबात है, ये आपको पता होगा, और यहीं पर भावनगर है, तो ये पोर्ट के काफी नजदीक है, आपको पता है। तो यहां पर इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट की जाएगी। इसको लेकर देखिए अभी के लिए अगर आप देखोगे तो भारत में हर साल 3.5 लाख containers की आवश्यकता पड़ती है, और ज्यादातर मैं आपको बता दूं 90% containers वो आपका चाइना में ही बनता है। तो उसके ऊपर डिपेंड ना होकर हम भारत में बनाएं, भावनगर में बनाएं और यहाँ पर एक लाख की कैपेसिटी आ सकेगी, ऐसा यहाँ पर मिनिस्टर के द्वारा बोला गया था। पायलट प्रोजेक्ट वगैरह सक्सेसफुल हो गए हैं, अभी कोई रिसेंट अपडेट नहीं है कि एग्जैक्टली क्या वो स्टार्ट हुआ है, बन रहा है, कितना बन रहा है, लेकिन ऐसा यहाँ पर चर्चा हुआ था। तो सरकार इसको लेकर कदम तो बढ़ाई थी, लेकिन एक्सपोर्टर्स का कहना है कि हमें जल्द से जल्द इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए। तो ये पूरा वीडियो था रिगार्डिंग Container Shortage के बारे में। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर हम पोर्ट्स की बात कर रहे हैं, इन चार ऑप्शन में क्या बता सकते हो कि इसमें से कौन सा टाइडल पोर्ट है, ठीक है, जो टाइड की वजह से आपका चल रहा होता है पोर्ट, तो टाइडल पोर्ट क्या बता सकते हो कि कौन सा है, पानी आता जाता रहता है ना आपको पता। तो इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही होगा, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी, मैंने आपको बताया कि आप डाउनलोड कर लीजिए हमारे ऐप को, या फिर studyiq डॉट कॉम पर चले जाइए, सारी चीजें आपको वहां पर मिल जाएंगी। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.